Hello guys, welcome back on another game play of house flipper. And भाई देखो यार, लास्ट टाइम हमने house flipper को काफ़ी लंबे टाइम से वैसे हमने खेला नहीं है, बट अभी बहुत दिनों बाद हम इसको खेलने जा रहे हैं फिलहाल के टाइम पे। एंड देखो यार, व्यू तो वही है चूका तो ही, लेकिन हमने अपने घर को भाई अच्छा खासा कर दिया था उस टाइम पे, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यार। देखो फिलहाल सच्चाई बताऊं तो, ठीक है ना, मुझे यार इसमें देखो कमियां कोई नहीं लग रही फिलहाल, ठीक है। पेंट बकेट की मुझे ज़रूरत नहीं है। अंदर चलते हैं। एंड भाई अंदर देखो, मैंने नीचे एक welcome mat लगाई है, ऊपर मैंने लगाया हुआ है भाई यहाँ पे एक बल्ब, ये सब कुछ। एंड किचन का भाई काम मैंने एक्चुअल में बहुत प्यारा काम किया हुआ है, विंडो विंडो लगा के। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा किचन स्लैब बनाई हुई है भाई। देखो यार यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा आराम से, यहाँ पे एक सिंक है, यहाँ पे खाना वाना बनाने का, यहाँ पे कॉफ़ी, यहाँ पे टोस्टर रखा है, माइक्रोवेव रखा है। हाँ वैसे वैसे मैंने माइक्रोवेव को ना थोड़ा सा घुमा लेना चाहिए मुझे, है ना, क्योंकि माइक्रोवेव का फेस भाई इधर ही अच्छा लगेगा। जस्ट because के भाई खोलेंगे तो इस साइड ही फेस होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। आ, हमारा फ्रिज हमारे पास में है। एंड भाई अपना चेयर पे बैठते हैं। E to turn light on and turn light off, okay ठीक है। अपना भाई सीट पे बैठते हैं। एंड आज भाई काम देखते हैं कि हमारे पास में कौन सा ऐसा काम होगा जो अच्छे से अच्छा हम भाई कर पाएंगे आराम से, ठीक है ना। तो अभी खड़े हो जाते हैं एंड इसको यूज़ करते हैं भाई लैपटॉप को। भाई मेरे पास में बहुत सारे बंदे, मतलब बहुत सारा काम आ रखा है फिलहाल के टाइम पर। मेरे पास में एक लाख इक्यासी हज़ार रुपये है कि मतलब मैं अपना खुद का एक घर परचेज कर सकता हूँ फिलहाल, बट मुझे अभी नहीं करना क्योंकि मैं कुछ भाई बड़ा करने की सोच रहा हूँ। इवन मैं ये तक खरीद सकता हूँ रूम फोर जीरो फोर वाला and time one two flip. नहीं, मुझे इसकी भी कोई खास ज़रूरत नहीं है भाई। मुझे इस बार खरीदना है ना तो एक अच्छा सा लग्जरी खरीदूंगा। एक इक्यासी है ना, देखो एक बारह में मैं ये तक खरीद सकता हूँ भाई। ये देख रहे हो यहाँ पे है भाई न्यूक्लियर रेडिएशन वेडिएशन का है कि बंकर वंकर में अगर मतलब कि कोई बम वम गिर जाए या कोई दिक्कत हो जाए तो आप उस चीज़ को खरीद सकते हो ईजी वे में। तो भाई ये है दो लाख पैंतालीस हजार का भाई, खरीदेंगे तो ये खरीदेंगे या फिर भाई खरीदेंगे मून बेस चार लाख बयासी हजार रुपये का। तो हम भाई सबसे ज़्यादा मेरा जो मूड है वो है मून का बेस खरीदने का, हाउस ऑन the moon, तो ये खरीदेंगे। लेकिन फिलहाल भाई उतना मेरे पास में है नहीं जुगाड़ कि मैं उसे खरीद पाऊँ। एक लाख इक्यासी हज़ार का है। लेकिन हाँ भाई देखो यार, ये है कि मैं इन घरों को खरीद के इनमें थोड़ा काम करके रिनोवेट करके और फिर मैं इसको बेच सकता हूँ कि अपने अकॉर्डिंग थोड़ी बहुत चेंजमेंट किए दीवार वीवार के अंदर, तो फिर मैं बेच सकता हूँ। वो चीज़ें ज़्यादा महंगी भी चली जाती है। मेरे पास में फिलहाल ये एक घटिया सा जो मैं बेचूँ तो इसकी पता लग जाएगा वैल्यू क्या है।
तो भाई मैंने अभी तक ना ये चीज़ें सोल्ड करी है कि मतलब मैंने बना इनको खरीद का, फिर बनाया, फिर इनके अंदर काम किया, उसके बाद मैंने इनको बेच दिया। और भाई मेरा hacker loft सबसे गजब रूम था अब तक का, ठीक है ना। तो अभी मेल आ रखा है स्टूडेंट हाउस सेव वाला, उसके बाद में भाई बाथरूम एंड होम वर्कशॉप वाला है, and painting, garage, Christmas cleaning, Christmas again and ये सब कुछ है। ये समझ नहीं आया भाई ये किस टाइप का घर है, एक बार देखना पड़ेगा भाई। ट्रेडिशन अलाइव, ठीक है भाई मैं यहीं से कोई भी घर वैसे ख़रीद के बेच सकता हूँ, मेरा वो मेरे ऊपर है भाई कि मैं मतलब कोई भी ऐसा घर ख़रीद के उसको तैयार कर सकता हूँ एंड ये सब आराम से हो भी जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात भी नहीं है। ये दो पैंतालीस का है बट इतना है नहीं अभी पैसा, और इसके लिए भाई पैसा मुझे एक्चुअल में चाहिए, तो भाई थोड़ा प्रॉपर्टी पे काम करना पड़ेगा तभी काम चलेगा। ये तो मेरा खुद का है एंड इसको अपन बेच नहीं सकता, ठीक है। हम्म, ये वाले तो भाई मैं बेच चुका अभी तक। मुझे इसमें जो प्रॉफिट हुआ था भाई वो हुआ था सात हज़ार रुपये का, वैसे कम हुआ था बट ठीक है यार, सात हज़ार डॉलर होना भी बहुत बड़ी बात है ना। आ, देखो अचीव में कोई पड़ा हुआ है क्या, हंड्रेड परसेंट एक्स बॉयफ्रेंड का रेडिएटर, ओके ठीक है। अभी भाई एक काम करते हैं, यहाँ से एक लेते हैं, save the high the horrible colour honey, okay यार इसका कलर वाला है, बाथरूम एंड होम वर्कशॉप, उसके बाद में ये है clean up the house please, हाँ ये ले लेते हैं भाई, मेरे अकॉर्डिंग ये ठीक है भाई, क्रिसमस क्लीनिंग कर लेते हैं, ठीक है तो क्रिसमस क्लीनिंग का ले लेते हैं। ओके भाई यहाँ पे बर्फ़ पड़ रही है फिलहाल एंड भाई क्रिसमस क्लीनिंग के नाम पे यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ रही है एंड भाई यही वाला घर है जिसको मुझे रिनोवेट करना है अंदर जाके। ओके ओके भाई गंदगी वंदगी कुछ ज़्यादा ही हो रखी है। लाइट एक बार यार लाइट नहीं जल रही यहाँ पे, वाह। तो भाई मुझे सबसे पहले ट्रेसेस को रिमूव करना होगा जो कि ज़्यादा ज़रूरी है भाई, ठीक है। गंदगी बहुत ज़्यादा, हद से भी ज़्यादा गंदगी हो रही है यार, इतनी भी क्या गंदगी कर रखी है भाई बंदे ने, इतना ज़्यादा मतलब गंदा भी कोई नहीं रखता घर को जितना इसने करा हुआ है। एंड अभी डर्ट क्लीन करनी होगी। चलो भाई अट्ठाईस पैंतीस परसेंट हुई है यार, बहुत ज़्यादा गंदगी, कुछ ज़्यादा ही गंदगी नहीं मचा रखी क्या भाई बंदे ने? रह कैसे रहा था भाई बंदे ने, मतलब इतनी गंदी पार्टी कर दी कि भाई साहब सब कुछ सड़ा दिया इस बंदे ने यहाँ पे। ठीक है भाई फिलहाल फटाफट से साफ कर देते हैं इस सारी चीज़ों को, उसके बाद में इस घर को एक नया लुक देंगे, ठीक है। वैसे यार घर काफ़ी अच्छा है बंदे का, मतलब घर मुझे काफ़ी अच्छा लगा। सेवेंटी परसेंट तो हो गया भाई। ओके ठीक है भाई, बंदों ने क्या खा के उल्टी कर दी थी क्या यहीं पे सब कुछ?
डन। उसके बाद में ये रही 79% हो गई भाई। अच्छा भाई ऊपर भी है अभी। एक तो यहाँ पे लाइट क्यों नहीं जल रही, मुझे समझ नहीं आई लाइट क्यों नहीं जल रही यहाँ पे। लाइट तो जबकि जलनी चाहिए थी यार। ओके 83। ओके भाई बहुत ज़्यादा गंदा कर रखा है यार बंदे ने भाई, सड़ा रखा है ज़िंदगी कतई भाई। ऑन, ठीक है, लाइट्स को ऑन किया जाए भाई। ठीक है, लाइट्स ऑन हो गई। हाँ यार मैं भी यही कह रहा था कि भाई घर की लाइट्स जो है वो ऑन नहीं थी अभी तक। तो यहाँ पे क्यों नहीं है लाइट्स भाई, यहाँ लगानी पड़ेंगी। ओके भाई यहाँ पे लाइट्स का बटन है ऑन। ओके भाई ठीक है, यहाँ भी गंदगी हो रखी है। ओ ये बेडरूम है भाई जिसके अंदर इतनी सारी गंदगी बेडरूम के अंदर। ठीक है भाई सारा का सारा साफ सफाई तो हो गई फिलहाल। एंड भाई इस रूम में भी गंदगी है भाई, टॉयलेट में भी गंदगी है भाई, बहुत ज़्यादा गंदगी है इवन। और मैप पे मैं देख पा रहा हूँ भाई गंदगी कहाँ कहाँ पे है। इवन गैराज में भी गंदगी है। ठीक है भाई गैराज भी ऑलमोस्ट क्लीन हो गया अब तो। वाओ ठीक है भाई गैराज क्लीन हो गया है। उसके बाद में ये एक रूम है भाई, इसमें भी गंदगी बहुत ज़्यादा। भाई इतनी गंदगी कर कैसे रखे भाई बंदे ने, मतलब यार हद होती है यार, इतना गंदा, इतनी पार्टी, इतने पिज़्ज़ा वीज़ा भाई इन लोगों ने रखे हैं कि भाई हद से भी ज़्यादा गंदगी इन लोगों ने कर रखी है फ़िलहाल के टाइम पे। ठीक है तो अभी भाई यहाँ से मुझे इसको भी उठाना होगा। ठीक है ये सब कुछ भाई यहाँ से गायब करो। ओके डन। ठीक है इसकी ज़रूरत नहीं है ज़्यादा करने की। ठीक है मैंने बेड बना चुका भाई, मैं बेड यहाँ पे बहुत अच्छे से बेड बन चुका है मेरा फ़िलहाल। एंड क्लीन द विंडो, भाई लगे हाथ ये विंडो भी क्लीन कर ही देते हैं, ऐसा नहीं है कि साला जब टाइम है तो भाई कर दो। डन डना डन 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 डारा, चलती है क्या तू 9 से 12। ओके भाई क्लीन द विंडो. इस रूम का, इस रूम का यार मैंने काम इतना तो कर दिया ऑलमोस्ट। एंड हाँ भाई यहाँ पे गंदगी है। ओके ओके ठीक है भाई, गंदगी यहाँ पे भी दिखा रहा है यार। ओह एक तो ये रही एंड भाई यहीं पे ही तो गंदगी दिखा रहा है वो। यार मुझे ना यहाँ पे इससे ज़्यादा गंदगी दिख नहीं रही है। बाय 3 ऑब्जेक्ट्स, ओके ठीक है भाई यहाँ पे मुझे ऑब्जेक्ट्स को भी खरीदना होगा। हम्म क्या खरीदना है भाई यहाँ पे? अच्छा भाई जी हैंगिंग लाइट्स, ये वाली, ओके ठीक है। ओके ओके ये वाली लाइट्स ना, तो इनको यहाँ पे लगाऊं या कहाँ पे लगाऊं? वैसे यार ये इसी दीवार पे अच्छी लगेगी ना। एक दो एंड तीन, ठीक है डन भाई, बड़ा मस्त भाई। क्लीन डर्ट 74% पे है and E to turn on. भाई तीनों की तीनों लाइटें मैंने जला दी, इसको ना थोड़ा ऊपर कर देता हूँ। देखो इसको छत से अटैच, then इसको थोड़ा सा नीचे एंड इसको और थोड़ा सा नीचे, ठीक है। तीनों फिलहाल भाई बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। हाँ ठीक है डन। अभी ना यहाँ पे भाई गंदगी है कुछ ज़्यादा ही, मुझे तो ठीक ही लग रहा है भाई मामला, मतलब यहाँ पे मुझे और गंदगी कुछ चमक नहीं रही, बट हाँ एक बार भाई यहाँ को ना झाड़ू वाड़ू मार देता हूँ। ठीक है भाई हो गई साफ भाई, ठीक है ये वाला रूम हो गया बिल्कुल क्लीन चिट एकदम। ओ भाई ये वाली गंदगी कैसे रह गई? अच्छा लाइट की वजह से भाई चमकी नहीं होगी, जहाँ तक उम्मीद कर रहा हूँ ये साला लाइट की वजह से चमकी नहीं होगी। तो एक काम करते भाई फटाफट से सबसे पहले भाई ये गंदगी हटाते हैं। ठीक है भाई यहाँ का रूम के अंदर भी कुछ सामान मुझे खरीदना है, तो एक बार वो भी देख लेते हैं कि भाई इस रूम के लिए मुझे जो जो खरीदना है वो ये है। सबसे पहले भाई एक ये है कर्टन्स, एक कर्टन भाई यहाँ पे खरीदना होगा। ठीक है भाई असेंबलिंग स्टार्ट करते हैं इसकी। ओके डन भाई, अभी इसकी असेंबलिंग कर दी। अभी मतलब पैच वैच तो मैंने इस पे चढ़ा दिए, डन। के बाद में पैच चढ़ने के बाद में भाई कर्टन्स लग गए, डन। ओके भाई मेरा कर्टन्स वाला काम तो हो गया है कंप्लीट, जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं फिलहाल के टाइम पे। ठीक है एक क्रिसमस वेल्थ एक्सेल खरीदना होगा ये वाला, एंड ये चीज़ें ज़्यादातर बेड के ऊपर अच्छी लगती है लाइक this. ठीक है एक ही खरीदना था ना भाई। उसके बाद में बेल्स हैं, I don't know भाई यहीं पे अच्छी लगेंगी या कहाँ पे, बट अपन भाई इसको सोच रहा है सामने वाली दीवार पे लगा देता है। वैसे भाई ये एसी के पास में अच्छी लगेंगी, नहीं मैं नीचे ही नहीं, थोड़ा मतलब एक यहाँ पे और एक यहाँ पे लगा देता हूँ। ठीक है डन भाई, फिलहाल के टाइम पे मेरा ये भी हो गया है। उसके बाद में लाइट हैंगिंग लाइट्स लगानी होंगी। हम्म अब ये वाली लगनी चाहिए भाई यहाँ पे, मतलब यहाँ पे और एक यहाँ पे। ठीक है डन भाई, ये वाला काम भी हो गया। यहाँ पे लगा तो दिया यार हैंगिंग लाइट्स।
ठीक है, ये लग गई बिग स्टार लॉन्ग। ओके अच्छा भाई ये और बड़ी लाइट्स आई हैं। ठीक है भाई, इसको एक को यहाँ पे एंड एक को यहाँ पे लगा देते हैं। डन। फिलहाल अच्छी लग रही है ना दोनों की दोनों भाई, मस्त लग रही है। सिर्फ बचा एक ये, ये एक पोर्ट है जिसको मैं आराम से यहाँ रख सकता हूँ, ठीक है ना। डन। इस रूम का काम मेरा भाई कम्प्लीटली कंप्लीट हो चुका है। एंड एक बार भाई इन लाइट्स को ऑन कर देते हैं, इनका तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं ना। ठीक है भाई, ये हो गया, यहाँ पे हो गई complete and then this one. ठीक है, अब ये रूम भाई काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड सजा हुआ भी प्यारा लग रहा है भाई। फिलहाल चलो ये तो हो गया। इनकम मेरी सत्रह सौ डॉलर की हुई है अभी तक, मैंने कुछ ज़्यादा खर्चा तो नहीं कर दिया यार। इसके अंदर मुझे भाई बहुत सारी चीज़ों को खरीदना पड़ेगा अभी। ठीक है, क्लीनिंग द डर्ट, मुझे एक बात समझ नहीं आई, ये साला क्लीनिंग द डर्ट के नाम पे क्लीनिंग डर्ट बची कहाँ पे भाई? ये तो नहीं बची? नहीं यार ये है तो नहीं। एंड मैंने वैसे भाई चीज़ें भी सारी की सारी ही देख ली। हम्म, डर्ट बची कहाँ पे है यार? यार डर्ट है कहाँ पे वैसे यार? डर्ट मैंने छोड़ी नहीं है कहीं पे, फिर भी ये डर्ट डर्ट गाए जा रहा है ऊपर। यहाँ से दिखेगी क्या वैसे? यहाँ से दिखनी तो नहीं चाहिए वैसे, है नहीं यहाँ पे कहीं पे भी और डर्ट। ओके 97% यार डर्ट है कहाँ पे फिर? यहाँ पे तो यार कहीं पे डर्ट चमक नहीं रही है मुझे इस टाइम पे। अले अले बेटा मेरे बच्चे, क्या बात क्या बात। ठीक है भाई, रूम को मैंने सेक्सी बना दिया है एक नंबर का। ओ ओके भाई, लग्जरी वाला मस्त आया हुआ है इसके अंदर फिलहाल के टाइम पर, जो कि अच्छा लग रहा है। ठीक है, ओथे ओथे मेरे बच्चे मेरे बच्चे, ये बंद, ये खुल गई। उसके बाद में ये ले, यहाँ पे वैसे कहीं पे है नहीं यार, पता नहीं। हो गई भाई, हो गई यार, डर्ट साफ हो गई। वाह, अभी भाई मुझे ट्वेंटी ऑब्जेक्ट्स खरीदने हैं यहाँ पे, एक ना आधा ट्वेंटी ऑब्जेक्ट्स को मुझे खरीदना होगा। ये वाला कहाँ पे लगेगा यार इसका ना, एक सेकंड भाई, इसका कलर वलर बदल के देखूँ क्या। वाह, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है फिलहाल। अबे साला लगेगा कहाँ पे? ठीक है भाई, इसको टीवी के ऊपर ही लगा देता हूँ, थोड़ा अच्छा लग रहा है कि हाँ फाइन, इट इज़ ओके वाला सिस्टम है इसके अंदर।
हाँ जी ठीक है, ये हो गया। अभी 19 ऑब्जेक्ट और ख़रीदने होंगे। बेल्स, ठीक है भाई, बेल्स का कलर बदल के देखे क्या, नहीं यार ग्रीन ही अच्छा लग रहा है। तो एक बैल को भाई यहाँ पे एंड एक बैल को भाई इस गेट के ऊपर लगा देते हैं, डन। उसके बाद में भाई यहाँ पे है गिफ्ट पैकेजेस, जो मतलब कि सेंटा आया है, बैग दे के गया है, उस टाइप की चीज़ें। तो ये थोड़े कॉर्नर में ही अच्छे लगते हैं, वैसे यहीं पे अच्छे लगेंगे ज़्यादा, मेरे अकॉर्डिंग भी ज़्यादा प्यारे लगेंगे। ठीक है भाई, एडिट गिफ्ट मीडियम, ओके भाई मीडियम गिफ्ट्स भी खरीदने होंगे। डन भाई, थोड़ा तिरछा, डन, ठीक है। आग के सामने थोड़ा ठीक लग रहा है कि हाँ ओके ठीक है। एंड भाई हैंगिंग लाइट्स गैरल लॉन्ग, ये वाली, हाँ भाई यहीं पे ज़्यादा अच्छी लगेगी ना, इसके पास में ही। कितनी खरीदनी है भाई? पांच खरीदनी है, एक ना आधी। ठीक है भाई, दो तीन, भाई यहाँ पे लग जाएगी चार, एंड एक इस वाली वॉल पे लगा देते हैं पाँच, और एक यहाँ पे लगा देते हैं छः। ठीक है डन। अभी थोड़ा ठीक है, टुकड़ों में ही सही बट लग गई, उल्टी उल्लू की पट्टी इतना ही चाहिए अपने को। एक ही ये वाला है भाई मिस्टिलेटियो फलाना ढिमकाना, यो ये कहाँ लगेगा ना, ये कहाँ लगेगा यार? हम्म, ये क्या है भाई, ये क्या है क्या, ये ये झाड़ पत्ता है क्या यार? यार ये अलग बकचोदी है, ये झाड़ पत्ता है क्या? हाँ ठीक है ओके। अच्छा भाई ये सीलिंग पे लगता है खाली, ओके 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 ठीक है। ये लाइट तो देखो नहीं लग रही मेरे को, अपने को ये देखो लाइट तो नहीं लग रही, बट हाँ ये सीलिंग पे ही लगेगा, तो इसको यहाँ नहीं, फिर इसको अपन फिर यहाँ लगाएगा। डन भाई। भाई ये होता होगा गुड लक वुड लक के लिए जो भी होता होगा। ये नट क्रैकर्स हैं जो कि इनको भी भाई ना यहीं पे अच्छा लगेगा रखा हुआ, ये आग के पास में ज़्यादा प्यारे लगेंगे ना, क्योंकि देखो क्रिसमस ज़्यादातर भाई इन्हीं चीज़ों के लिए जाना जाता है, इन सभी चीज़ों के लिए। क्रिसमस स्नोफॉल, एक क्रिसमस ट्री, ओके भाई क्रिसमस ट्री तो मैंने रखा ही नहीं था अभी तक।
भाई क्रिसमस ट्री तो यहाँ रखूँगा क्या मैं? वैसे यार क्रिसमस ट्री तो कुछ ऐसी ही जगह पे रखा जाता है जो कि जैसे ये वाला हिस्सा, ठीक है। एंड अगर अपन यहाँ पे रखे एक परसेंट की बात है, वैसे क्रिसमस ट्री यहाँ आ जाना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग भाई, इतना बड़ा तो होगा क्रिसमस ट्री ना। ओके भाई स्मॉल लार्ज, अच्छा भाई ये भी ठीक है, मैं चूज़ कर सकता हूँ कि मुझे साइज़ में कितना बड़ा चाहिए ना। स्मॉल ले लेता हूँ भाई क्योंकि घर के अंदर ही तो हैं हम। हाँ भाई ठीक है, अभी अच्छा लग रहा है थोड़ा। ई टू ऑन डन भाई, E to off on and भाई इसको ना मुझे वो करना पड़ेगा, इसको मतलब थोड़ा ना घुमाना पड़ेगा, इसको घुमा के उठाना पड़ेगा, मतलब थोड़ा घुमा के ही रखना ज़्यादा सही रहेगा मेरे अकॉर्डिंग। ठीक है भाई अभी ओके एंड मस्त लग रहा है। अभी आ जाएगा भाई ये नट क्रैकर इसके साइड में, जो कि इस पेड़ की रखवाली करेगा। ये वाले गिफ्ट इसके साइड में कि भैया सेंटा क्लोज ने गिफ्ट दिए हैं, डन। एंड भाई मुझे ऐसा लगता है एक परसेंट कि ये वाले बल्ब अगर मैं इस पे लगा दूं तो रखे जाएंगे क्या? नहीं रखे जाएंगे ना, वहीं रखे जाएंगे। ठीक है, ये अपनी जगह पे बिल्कुल सही है भाई। ठीक है, अपन नीचे आ जाता है, जो थोड़ा बहुत और सामान बचा हुआ है उसको भी क्रिसमस स्नो बॉल्स, ओके ठीक है, इनको भी यहीं पे रखूं? नहीं यार इसको तो अपन यहाँ पे रखेगा भाई, ये यहीं पे ज़्यादा प्यारी लग रही है भाई फ़िलहाल के टाइम पे। ओके ठीक है, क्रिसमस एक्सेल वाला आ गया भाई ये। ओके ठीक है, यहाँ लग जाएगा क्या? हाँ भाई लग तो गया वैसे ये, लेकिन यार सब कुछ यहीं पे लगाना ज़्यादा बेटर नहीं मानता, और भी कहीं लगा देता हूँ, जैसे इस वाले गेट पे या इस पे या फिर इन दोनों के बीच में यहाँ पे। डन, ये काफ़ी सेक्सी लग रहा है फ़िलहाल, ठीक है ना। ये हो गया हमारा। उसके बाद में भाई एक ये है जो हमने अंदर रखा था, एक ऐसा ही गुलाब टाइप का पेड़ है, मतलब पता नहीं किस टाइप का पेड़ है, पता मुझे भी नहीं है, बट डन, ठीक है। अच्छा ये तीन रखने हैं भाई, एक ना दे, ये तीन रखने हैं। ओके ठीक है, ये तीन पेड़ रखने हैं मुझे, एक यहाँ पे रख देता हूँ बीच में और एक, एक रख देता हूँ भाई यहाँ पे। डन, कंप्लीट हो गई भाई मेरी जॉब। एंड भाई पूरा क्रिसमस वाला मज़ा मैंने दे दिया है। एंड क्रिसमस ट्री भी अच्छा लग रहा है, इवन भाई इसके ऊपर thanks for being with us वाला भी सिस्टम थोड़ा अच्छा लग रहा है। एंड भाई देखो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो भाई, incredible real estate in Moonrise by now for sale, ठीक है ना। एंड यहाँ से और कुछ तो चेंज नहीं हो सकता।
ठीक है ना। इसके बाद में भाई ये बदल सकते हैं, और भी बहुत सारे गेम है। The filler भी एक गेम है भाई फ्रोजन डिस्ट्रिक्ट ओरिजिनल का। ओके देखते हैं भाई फिलर कौन सा है, ये भी देखेंगे। एंड भाई फिलहाल आज के लिए बस इतना ही यार। यहाँ पे ना बस लाइट्स की कमी है, और तो कोई बात नहीं है। यहाँ पे भी एक लाइट होती तो ज़्यादा अच्छा रहता। इसको ले जाऊँ क्या उतार के? एक लाइट को यहाँ लगा देता हूँ ना, थोड़ी रोशनी यहाँ भी रहेगी। डन। वैसे यहाँ पे ये दो ही अच्छी लग रही है। एंड इन दोनों के बीच में भाई इसको इसको लगा देता हूँ ना। डन, मस्त लग रहा है ना, अच्छा लग रहा है। वाह काफ़ी नाइस। पूरे घर की लाइट बंद हो गई है भाई फिलहाल। एंड क्रिसमस का एक पूरा अच्छा लुक आ रहा है फिलहाल के टाइम पे। एंड आज के लिए बस इतना ही यार, फिर मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक इसको करते हैं कंप्लीट। एंड आज सिर्फ दो हज़ार रुपये कमाए हमने यार। वो चार लाख रुपए करने वाला काम तो भाई बहुत तकड़ा है, उसको करने के लिए तो मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। देखोगे और कोई घर इसके अंदर ऐसा है नहीं जिसको भाई मैं करूँ कंप्लीट। ये है एक, ये है भाई डेकोरेटेड हाउस वाला, इसको भी कर सकते हैं, फॉर परचेजिंग के लिए पड़ा हुआ है ये। एंड ये वाला है, ये भी है, ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा है भाई। एक लाख बारह का है, बट इसमें हाँ प्रॉफिट मुझे हो जाएगा, उम्मीद करता हूँ हो जाए। ठीक है, the pink kingdom, okay ठीक है। The moon base दो पैंतालीस वाला भी यार अलग ही है यार, पता है ये भी बहुत अलग चीज़ है। ये वाला मैं ख़रीद नहीं सकता अभी, एक कैसल भी नहीं खरीद सकता अभी, अभी बहुत सारे पैसे चाहिए यार अपने को। हम्म, ठीक है भाई लोग, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। एंड आप सभी जाएं और जाके भाई चैनल को ढेर सारा प्यार दे। और मेरे खुद के घर में जाले लग गए भाई, ये देखोगे, ये देखो अभी दिखाता हूँ, रुको। साला मेरे खुद के घर में जाले दिखा रहा है, ये बाहर नहीं दिखा रहा, अंदर दिखा रहा है क्या? ओह भाई अंदर हो गई गंदगी, बाहर नहीं है। क्या बात है यार, मेरे खुद के घर के अंदर गंदगी हो रही है और मुझे दिख भी नहीं रही साला। ऐसी कैसी गंदगी है भाई। ओके भाई फिलहाल के टाइम पे मैंने अपने वाले का तो भाई मस्त किया है, ये सब लगा लगा के गजब बना रखा है भाई फिलहाल के टाइम पे। ओहो बंद कर दिया फिर से। ठीक है भाई लोग, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। एंड जाए एंड जाके भाई चैनल को बहुत सारा प्यार दे, चैनल को जाके लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। एंड तब तक के लिए tata bye bye and Bharat माता की जय, बाय बाय।